ये आप देख सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है और बहुत healthy nasta है। Hi friends, welcome back to our channel. मैं हूं श्वेता सिंह और आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ते की रेसिपी, जो कि बहुत ही कम टाइम में और घर में रखी हुई चीज़ों से बनके तैयार होगा। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। तो यहाँ पे सारी प्रिपरेशन मैंने करके रखी है, आप देख सकते हैं। और इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं ना, वो घर में हमारे किचन में हमेशा अवेलेबल रहते हैं। तो चलिए अब मैं बताती हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है 1 कप सूजी और उसके बाद इसमें डाल दूँगी 2 से 3 बड़े चम्मच दही। और दही डालने के बाद इसमें ना थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करना है। और फ्रेंड्स, 1 कप सूजी में ना पूरा पानी इस रेसिपी में 2 कप यूज़ हुआ है। तो ये है मेज़रमेंट। तो फ़िलहाल यहाँ पे 1 कप पूरा पानी मैं डाल दी हूँ। इसे अच्छे से मिक्स करके रख दूँगी थोड़ी देर फूलने के लिए सूजी को। उसके बाद ना फिर 1 कप पानी और ऐड करूँगी, तो वो मैं आपको बताती हूँ बाद में। इसे मैंने रख दिया है साइड में। और उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले हम चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है नारियल, नारियल को काट लिया है। उसके बाद उसमें डालेंगे धनिया, पुदीना, अदरक, हरी मिर्च, थोड़ा सा दही 1 चम्मच, और उसके बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, साथ में स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और उसके बाद थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे। और जैसे हम लोग नॉर्मल चटनी बनाते हैं ना, नारियल वाली, बस वही चटनी है। तो नमक भी मैंने स्वाद के अनुसार डाल दिया है। थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो चटनी हमारी है बनके तैयार हो गई है। ये सिंपल सी है, ज़्यादातर हम लोग इडली, डोसा या उत्तपम के साथ में बनाते हैं ये। तो चटनी भी रेडी है। और अब मैं देख लेती हूँ, ये देखिए, ये जो सूजी का बैटर था ना, वो काफ़ी अभी गाढ़ा है। इसे मिक्स करके मैं दिखा रही हूँ आपको। तो अभी ना जिस कप से मैंने सूजी को मेजर किया था ना, उसी कप से 1 कप पानी और मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो अभी मैं 1 कप पानी डाल दे रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि ना सूजी काफ़ी अच्छे से फूल जाए इसमें। और ये बहुत ही healthy nasta है। इसमें बाकी चीज़ें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सब्जी वगैरह और भी एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये जैसा बैटर हमें चाहिए वैसा हो चुका है। तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने 1 पैकेट इनो डाला है। तो इनो डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करके फिर इसे हम साइड में रख देंगे।
तो अब मैंने इसे ढक दिया है, इसे रख देंगे साइड में। और चलिए अब फटाफट से रेसिपी स्टार्ट कर देते हैं। तो गैस पे मैंने एक पैन रखा है, उसमें मैं ऑयल डाल दूँगी। आप जो भी ऑयल यूज़ करते हो वो डाल सकते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा राई, थोड़ा सा जीरा और 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, और साथ में मैंने करी पत्ता भी थोड़ा सा उसमें काट लिया था, वो डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे प्याज। एक बड़ी साइज़ की प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया था, वो डाल दिया है मैंने। प्याज डालने के बाद इसे थोड़ी देर तक भूनेंगे। तो ये आप देख सकते हैं प्याज को मैंने थोड़ी देर तक भून लिया है। और अब इसके बाद ना इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। तो एक बड़े साइज़ के टमाटर को भी मैंने बारीक काट लिया था, वो इसमें डाल देंगे। साथ में थोड़ी सी हरी मटर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, इसमें आप अपने पसंद की और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं। और अब मैं इसमें थोड़ा सा डालूंगी नमक स्वाद के अनुसार। उसके बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला, लाल मिर्च का पाउडर। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। तो यहाँ पे मैंने हल्दी डाल दिया है इसमें, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा डाला है गरम मसाला और बहुत थोड़ा सा डालेंगे पाव भाजी मसाला। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये सब्जियां जो हैं अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से पकना शुरू हो चुका है। थोड़ा सा और पकाएंगे ताकि जो इसमें पानी दिख रहा है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए आप, पानी इसका जो है वो बिल्कुल सूख चुका है। और अब ना ये जो सब्जियां हैं इसे हम अच्छे से फैला देंगे इक्वल, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ ना, बस ऐसे ही इसे कर लेना है पूरे पैन में। इस टाइम पे गैस की हीट को बिल्कुल लो पे रखा है और हरा धनिया बारीक कटा हुआ इसके ऊपर डाल देंगे।
और अब हम इसमें डालेंगे वो जो बैटर हमने रेडी करके रखा था ना, वो डालेंगे। तो अगर आप चाहें ना तो इसकी जो सब्जियां हैं, मसाले, उसको दो पार्ट में डिवाइड करके भी रेसिपी बना सकते हैं, नहीं तो इस तरीके से। और आप चाहें ना तो इसको पूरा अच्छे से स्प्रेड कर सकते हैं बैटर इसके ऊपर, नहीं तो आप थोड़ा थोड़ा डाल के, जैसे मैं डाल रही हूँ, इस तरीके से भी बना सकते हैं। लेकिन मैं इसको पूरा करके आपको दिखाऊंगी। आप ऐसे भी इसे पका के सर्व कर सकते हैं, नहीं तो आप पूरे बैटर को ना अच्छे से पूरा इसमें डाल दीजिए एक बराबर लेयर में, ऐसा नहीं कहीं ज़्यादा कहीं कम हो। उसके बाद इसे धीमी आंच पे पकाना है। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये नीचे तले में पकड़ने लगेगा तो आप ना पैन हटा के गैस पे एक तवा रखिए, उसके बाद ये पैन रख के इसे धीमी आंच पे पकाइए। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत टेस्टी बनेगा ये nashta. और इसे आप सुबह के टाइम पे या बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, सुबह नाश्ते में भी ले सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है। तो अब मैं इसे कवर कर दी हूँ 7 से 10 मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे। और 10 मिनट लगभग हो चुके हैं, तो मैं इसे दिखा देती हूँ आपको। और एक बार मैं फिर से आपको बताना चाहूँगी कि अगर आपको ऐसा लगता है ये तले में जलने का कुछ भी डाउट लग रहा है तो नीचे आप तवा रखिए, उसके बाद ये पैन रख के फिर बनाइए। तो यहाँ पे मैंने इसका ढक्कन हटा के दिखाया आपको। तो अभी मैं इसे ना कम से कम 5-6 मिनट के लिए और ऐसे ही छोड़ दूँगी। तो ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से पक चुका है। आप चाहें तो टूथपिक की हेल्प से इसे चेक भी कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। इसे आप ना इस तरीके से कट भी कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे ना इडली का शेप देना चाहें तो ग्लास से भी इसकी कटिंग कर सकते हैं। तो ये आपकी चॉइस है, आप जिस तरीके से चाहें वैसे कर सकते हैं। और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, हेल्दी तो है ही क्योंकि इसमें सारी चीज़ें जो यूज़ हुई हैं वो तो आप सबको पता ही है। तो बस इस तरह से मैं कट करके आपको दिखा रही हूँ। और इसे ना दोनों साइड पलट के आपको थोड़ी देर पका लेना है, नहीं तो आप एक साइड से भी ऐसे सर्व कर सकते हैं क्योंकि इस टाइम पे ना ऊपर का जो लेयर है वो काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो मैं इधर कटिंग करके भी दिखा देती हूँ और इसे मैं थोड़ा सा पलट भी दूँगी ताकि मसाले दोनों साइड लग जाएं अच्छे से इसमें। तो ये आप देख सकते हैं ना, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये नारियल की चटनी के साथ में। तो चलिए इसे मैं थोड़ा सा पलट देती हूँ ताकि मसाले जो है ना वो दोनों साइड अच्छे से इसमें लग जाएं। तो बस आप जो भी शेप चाहें ना वो कट कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे थोड़ा थोड़ा भी बना सकते हैं। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैं इसे सर्व कर रही हूँ।
और बहुत ही सिंपल रेसिपी है, जल्दी से बन जाती है, टेस्टी भी है, हेल्दी भी है। तो रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए ये बिल्कुल तैयार है। तो मैं थोड़ी सी इस पर नारियल की चटनी ऊपर से ऐसे गिरा दूँगी। और आप चाहें ना तो इसे मतलब जो भी जिस तरीके से आपको सर्व करना चाहें कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही सिंपल सा टेस्टी और healthy nasta बनके तैयार है। रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। उम्मीद है मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मैं और भी रेसिपी आप सबके साथ शेयर करती रहूं। तो मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care. Thanks for watching.